हमारे देश में पेट्रोल डीजल महंगा नहीं है, लेकिन सरकार के टैक्स लगाने के बाद ये बहुत महंगा हो जाता है। हमारे देश में पेट्रोल डीजल का बेस प्राइस तो अभी भी तैंतीस रुपये के करीब ही है, लेकिन केंद्र और राज्य सरकारें इस पर टैक्स लगाकर इसे सौ रुपये पार पहुंचा देती हैं। इस पर केंद्र सरकार तैंतीस रुपये एक्साइज ड्यूटी वसूल रही है। इसके बाद राज्य सरकारें इस पर अपने हिसाब से वैट और सेस वसूलती हैं, जिसके बाद इनका दाम बेस प्राइस से तीन गुना तक बढ़ गया है। भारत में पेट्रोल पर चौवन रुपये और डीजल पर चौवालीस रुपये से भी ज़्यादा टैक्स वसूला जाता है। हम आपको एक फिगर दिखाना चाहते हैं, आप देखिए यहाँ पे पेट्रोल डीजल की कीमत में टैक्स की गणित क्या है, आप इसे देख के समझ जाएंगे। बेस प्राइस, पेट्रोल का जो बेस प्राइस है आप देख सकते हैं कि पैंतीस रुपये तिरसठ पैसे हैं प्रति लीटर, और जबकि वहीं डीजल का जो बेस प्राइस है वो अड़तीस रुपये सोलह पैसे हैं। लेकिन इस पे जो किराया चार्ज है वो देख सकते हैं कितना है, केंद्र का टैक्स आप देख सकते हैं कितना है, राज्य का भी टैक्स आप देख सकते हैं कि कितना है, डीलर का कमीशन कितना है वो आप देख सकते हैं कि कितना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कुल कीमत इस समय चौरानवे रुपये उनचास पैसे पेट्रोल का पहुंच रहा है लगभग, और वहीं आपका डीजल का दाम पचासी रुपये अड़तीस पैसे। तो दोस्तों, हमने आज की इस वीडियो में जाना डीजल और टैक्स का गणित। ऐसे ही काम की खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। Thank you.